हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ विजया और आप देख रहे हो Vijaya's creative garden. Friends, season बदल रहा है और फेस्टिव सीज़न भी है, तो मैंने सोचा कि अपने Window Garden को भी डिक्लटर कर दें और रीऑर्गेनाइज करें। विंटर के समय यहाँ पर धूप नहीं आती है, जहाँ हमारी विंडो है, जहाँ पर सीढ़ियाँ हैं, स्टेयर्स हैं, यहाँ पर थोड़ी बहुत धूप आती है, वो भी एक आध घंटे की बस। तो मैंने सोचा कि अपने प्लांट्स को शिफ्ट कर दें और जो प्लांट्स बहुत कम सनलाइट में भी रह जाएंगे उन्हीं को यहाँ पर रखेंगे। तो जैसे स्नेक प्लांट वगैरह हैं वो रह सकते हैं यहाँ पर। तो ये हम टेरेस से अपना स्टैंड ले आए हैं। स्नेक प्लांट को वैसे भी मेरे लिए ऊपर छत में ले जाना बड़ा मुश्किल था, क्योंकि ये दोस्तों बहुत हैवी हो रहा है और ये जो है बगैर सनलाइट के भी यहाँ पर खूब आराम से सरवाइव करेगा। तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने कोने में इसको रख दिया है। साथ में यहाँ पर जो स्पाइडर प्लांट्स हैं इनको भी ज़रा थोड़ा सा गुड़ाई उड़ाई करके इसको भी ठीक करा जाए, इनकी मिट्टी को भी। ये सारे ले आए हैं छत से गुड़ाई करके इनको, और लेकिन इनके गमले सबके बड़े ख़राब हैं तो इनको जो है ठीक करना है। अलग-अलग तरीके का है तो सेम करना है। और मनी प्लांट जो है यहाँ से हटा देंगे, सारे जो है स्पाइडर प्लांट ही लगाएंगे, मतलब एक जैसे प्लांट ही यहाँ पर रखेंगे। पहले सोचा था कि ये हैंगिंग भी चेंज कर दें, नई बनाएं, लेकिन दोस्तों फिर हमें टाइम बिल्कुल नहीं मिल पा रहा है, तो फिर मैंने सोचा कि चलो इसी को लगा देते हैं, बस थोड़ा सा कलर ही फेड हुआ है और फिर अगर हम नहीं बना लेंगे तो इनका क्या करेंगे, ये सब वेस्ट हो जाएंगी हमारे लिए, तो फिर इसी को ही यूज़ करने को सोच रहे हैं। और यहाँ पर अपने Window Garden में दोस्तों ये एस, एस वाले हुक होते हैं, इनकी हेल्प से हम लटकाते हैं। ये एस वाले हुक आप घर में भी जो मोटे तार होते हैं उनसे खूब आसानी से बना सकते हैं। तो ये हम यहाँ से खाली करके साफ़ कर लें। खिड़की तो साफ़ कर ली है हमने, अब जो है बारी आई है कि इन गमलों को साफ़ करने की। यहाँ पर इसको जो इसमें जो डस्ट वगैरह और वाटर की हार्डनेस वगैरह जम जाती है, इसको हम रेग मार्क आता है उससे रगड़ के छुड़ा रहे हैं। रेग मार्क जो है ये बहुत ही आसानी से मिल जाता है, जहाँ पर ये कंस्ट्रक्शन का सामान मिलता है घर वर बनाने वाला, वहाँ पर अधिकतर इसमें से मेटल में जंक लग जाती है, उससे छुड़ाने के लिए रेग मार्क को यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर मैंने सभी में वाइट कलर कर रहे हैं। मेरा पहले प्लानिंग ये थी कि जितने भी गमले हैं सब में हम बेस वाइट कलर करके कोई डिफरेंट कलर कर देंगे ताकि सारे गमले एक जैसे लगेंगे। लेकिन दोस्तों जैसे जैसे काम बढ़ता जा रहा था और थकावट शरीर में आती जा रही थी, जोश जो था धीरे धीरे ख़त्म होने लगा। और फिर सोचा कि क्योंकि एक कोटिंग में भी देखिए इसका कलर वाइट नहीं आ रहा था, तो हमने जो था इसको सुखाने पर दो दो तीन तीन कोटिंग करी।
अच्छा, यहाँ पर जो है हम ये फेविक्रिल का एक्रेलिक कलर कर रहे हैं। वैसे तो खिड़की दरवाज़ों वाला पेंट कलर भी कर सकते थे, लेकिन दोस्तों उसको सूखने में बहुत टाइम लगता है, कम से कम पाँच छः घंटे लग जाते हैं, फिर मेरा काम और ज़्यादा बढ़ जाता। तो इसीलिए मैंने ये एक्रेलिक कलर करा, ये थोड़े महंगे पड़ जाते हैं, लेकिन हाँ जल्दी सूख जाते हैं, तो आप दो तीन कोट फटाफट कर सकते हैं एक के बाद एक। तो यहाँ पर मैंने तीन कोट करने के बाद भी मुझे बहुत अच्छा कलर नहीं मिला और अब मेरी बिल्कुल हिम्मत नहीं पड़ रही थी आगे काम करने की। तो दोस्तों इसमें बस मैंने सिंपल सी डिज़ाइन बना करके ऐसे ही स्ट्रोक दे दिए और ब्लू और येलो कलर के, बस कंप्लीट कर दिया। दोबारा जो है ये शूटिंग हम रात के समय करने आए हैं, जब काम वाम से फ्री हो गए थे तो मैंने दोबारा से ये सारी अपनी हैंगिंग्स लटका दी हैं। इस थोड़ा सा दूर दूर लटकाई हैं ताकि जो प्लांट्स हैं उनको ग्रो होने का पूरा वो स्पेस मिले। अब यहाँ पर सारे जो हैं स्पाइडर प्लांट ही लगेंगे, वो भी वेरीगेटेड वाले। पहले स्नेक प्लांट भी था और मनी प्लांट्स भी थे कई तरीके के, वो सब अब हमने हटा करके दूसरी जगह उनको हम शिफ्ट कर देंगे। मौका लगेगा तो अपने स्टेयर्स में लगा देंगे उनको। और यहाँ पर पहले ज़्यादा हैंगिंग थी, अब जो है मैंने गिन करके केवल फाइव हैंगिंग्स ही करी हैं। तो इस तरीके से ये जो स्पाइडर प्लांट है यहाँ पर ये आराम से चल जाता है, बिना धूप के भी ये चलता रहता है, कोई दिक्कत नहीं आती है। उजाला रहता है, ब्राइट लाइट रहती है, लेकिन डायरेक्ट सनलाइट नहीं रहती है इस जगह। अब चूँकि फेस्टिव सीज़न है तो मैंने सोचा कि थोड़ा सा अब डिक्लटरिंग कर दी है इसकी, तो अब इसको थोड़ा सा डेकोरेट भी कर दिया जाए। तो ये वाला जो गेंदे का फूल की माला थी ये मैंने लोकल मार्केट से ही ख़रीदी थी, वहाँ तक मैं पहुँच नहीं पा रही थी हाइट तक लगाने के लिए, तो मेरे हस्बैंड ने कहा लाओ मैं लगा देता हूँ। तो यहाँ पर ये कीली ठोक ठोक करके लगा रहे हैं और इनको बिल्कुल पता नहीं है कि ये शूटिंग में आ रहे हैं, ये अपने काम में मस्त थे। और मैंने बस ये था कैमरा ऑन करके रखा था और कर लिया, कर ले रहे हैं ऐसे शूटिंग इनकी, नहीं तो शायद ये डिलीट भी करवा दें अगर इनको पता लगे। वीडियो अपलोड होने के बाद पता लगेगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, फिर तो हम बना लेंगे इनको। तो यहाँ पर ये था येलो कलर की थोड़ी कम पड़ गई थी मेरे पास, तो ये था कि ऑरेंज वाली भी ये हमने लगा दी। वैसे तो फेस्टिवल में हम लोग यहाँ पर जो गेंदे की असली माला होती है वही लगाते हैं, लेकिन अभी काफ़ी दिन है तब तक वो सूख जाएंगी ये असली वाली। ये एक हमने डीआईवाई बहुत पहले बनाया था जिसमें मैंने अपने चैनल का नाम लिखा था, लेकिन उस समय कलर कॉम्बिनेशन वगैरह ज़रा हमें जम नहीं रहा था तो मैंने दोबारा से पेंट कर दिया इसे, और अब फाइनल लुक इसका ये आ गया है। स्नेक प्लांट जो है ये पानी में मैंने लगा रखा है, इसके अंदर जो है मैंने ये प्लास्टिक का ढक नीचे का थोड़ा काट करके लगा दिया है। एक स्नेक प्लांट ये है। स्नेक प्लांट दोस्तों बिल्कुल कम धूप में चल जाता है। नीचे जो है करवा रखा है पूजा वाला, अभी इसमें भी होल करके प्लांट लगाना है।
और ये जो है मेरी टोपियरी पहले टेरेस में लगी थी, बाद में मैंने इनको नीचे ले आए थे कि धूप में ख़राब ना हो जाए। तो ये सारे देखिए एक जैसे प्लांटर्स मैंने कर दिए हैं। और ये बहुत पहले मैंने बल्ब बनाई थी वुल से, ऊन से, तो वो भी लगा दी, अच्छी लग रही थी हमको। तो यहाँ का तो ये कि ये ऐसा हो गया बिल्कुल सिंपल, मतलब सारा मैंने अलग जितना डिफरेंट सामान था सब हटा करके इसको हल्का कर दिया है। इसीलिए कहा, कहा मैंने ना डी क्लटर करा। यहाँ पर ये थोड़ा सा ऐसा लुक आता है। और दूसरी साइड भी दिखाते हैं, मेरी किसी व्यूअर फ्रेंड ने पान का पूछा था कि आपने पान लाया तो लगाया कहाँ, तो यहाँ पर दोस्तों ये पान का प्लांट था। यहाँ पर पटाखों के लिए सॉरी बहुत तेज़ आवाज़ हो रही है, ये हैंगिंग बास्केट्स लटकी हैं, ये मेरा स्पाइडर प्लांट भी यहाँ है। तो ये दोस्तों फाइनल लुक था, ये वाला रात का लुक था। तो रात के समय लाइटिंग थोड़ी सी कम हल्की है यहाँ पर। यहाँ पर ये देखिए दिवाली की भी लाइट थोड़ी बहुत लग गई है, तो ऐसा लुक है। ये वो मनी प्लांट चल रहा है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके बताना, थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो यार लाइक ज़रूर करके जाइएगा आप। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।